बिस्मिल्लाइ रह्मान रहीम असलाम लेकुम उमीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे अच्छे से होंगे अल्लाइ आप सब को सलामत रखे आज जो रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ वो है मटन की कलेजी आज मैं आप लोगों के साथ मसालेदा चटपटी कलेजी शियर करने जा रही हूँ अक्सर लोग कलेजी खाना पसंद नहीं करते हैं लेकिन अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो सबी लोग कलेजी ज़रूर खाएंगे मैंने इस कलेजी को अच्छे से वाश कर लिया है अब मैं इसमें डाल रही हूँ सिरके का एक धकन यहाँ पर बिल्कुल ऑप्शिनल है आप चाहें अगर आपके पास सिरका नहीं होगा तो आप इसको हल्दी वाले पाने में अच्छे से उबाल लेंगे दो या तीन उबाली से जरूर देंगे अब मैंने सिरका डाल दिया है तो आप मैं इसको ढखते रख दूँगी या आदे गंटे के लिए आदे गंटा हो चुका है तो आप देखे कलेजी का रंग भी चेंज हो चुका है और इसमें से काफी बलड भी निकला है अब हम इसे अच्छे से वाश कर लेंगे और उसके बाद हम इसे कूप करेंगे अब मैंने एक कड़ाई को गैस चुली पे रख लिया है और इसमें ओयल भी डाल दिया है ओयल हमारा गरम होने तक हम वेट करेंगे ओयल हमारा गरम हो चुका है इसमें में डालती हूँ बड़ी अलाइची का एक टुकरा चोटी अलाइची का एक टुकरा और दलचीनी का एक टुकरा छोटा साथ मुझे तो इतना ही मसाला पसंद है ज्यादा मसाले नहीं खाने चाहिए आप चाहें तो ज्यादे भी डाल सकते हैं जैसा आपका टेस्ट होगा तो इससे हमें 10-15 मिन्ट अच्छे से बुन लेना है अब मैं इसमें एड़ करूंगी प्याज प्याज मैंने दो लिये हैं छोटे साइस की लेकिन आप चाहें तो एक बड़ा प्याज ले सकते हैं अब मैं इसे अच्छे से चलाऊंगी और प्याज को हम ब्राउन करेंगे ज्यादा ब्राउन नहीं करना है क्रिस्पी ब्राउन बिल्कुल भी नहीं करना है मैं प्याज को बलके हमें प्यास को थोड़ा थोड़ा ब्राउन करना है और फिर इसे हमें अच्छे से गालना है जब तक हमारा प्यास फ्राइ हो रहा है तब तक मैं ये तीन टमाटर चॉप कर लेती हूँ अच्छे से प्यास हमारे ब्राउन हो चुके हैं अब मैं इसमें डालती हूँ चौप की हुए टमाटर अब हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है अब मैं इसमें अड़ कर दूँगी नमक टेस्ट के मुताबिक अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे अब मैं इसमें अड़ कर दूँगी जिंजर गालिक पेस्ट मेरे पास पेस्ट था तो मैंने पेस्ट डाला आप चाहें तो साबत को भी कूट सकते हैं साबत अद्रक लसन को भी आप कूट सकते हैं अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी, हमें इसे बीच बीच में चलाते जाना है, बिल्कुल ऐसे नहीं छोड़ना है, क्योंकि ये जल भी सकता है, आप देखें, ये देखें, टमाट्रों ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है, टमाटर और प्याज हमारे अच्छे से फ्राइ हो चुके हैं, अब इस पॉइंट में हमें इसमें डालेंगे मसाले, देख टेबल स्पून मैंने ली है लाल मिर्ची, एक टेबल स्पून ली हमेंने हल्दी, एक टी स्पून लिया है मैंने जीरा पाउडर हाफ टी स्पून लिया है मैंने ब्लैक पैपर पाउडर काली मिर्ची पाउडर और एक टी स्पून लिया है मैंने सॉंफ पाउडर ये सब हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे मसाले को हमें अच्छे से बुनना है मसाला हमारा जलना नहीं चाहिए जब हमें लगे के ये बिल्कुल इसमें से पानी सूख चुका है हमें इसमें थोड़ा सा पानी एड़ करके चलाते जाना चाहिए ये देखें ये पानी मैंने इसलिए इसमें डाला ताके हमारे टमाटर और प्यास बेहद अच्छे से गाल जाए मसाला हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है अब इसने काफी तेल भी छोड़ दिया है अब इस पॉइंट में हम डालेंगे कलेजी इसे अच्छे से मिक्स करेंगे अब मैं इसमें डाल दूँगी लाल मिर्च काट के छोटी छोटी काटी हो या बारीक काटी हो या और हरा दनिया इससे बहुत अच्छी खुश्बू आएगी अब हम इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे पॉइजी अच्छे से फ्राई हो गई है मसाले के साथ अब हम इसे जलाना नहीं है बलके इसमें पानी डालना है पानी के में डाल रही हूँ दो छोटे कप आप देखें अब अच्छे से इसे मिक्स करना है और 20 मिन तक इसे डग कर पकाना है अच्छे से ताके हमारी कलेजी भी गल जाए और ये जो ग्रेवी है ये बिलकुल कम हो जाए 20 मिन हो चुके हैं तो अब हम चेक करते हैं माशालला खुश्बूत हो जबर्दस आ रही है आप देखें इसमें हमें ज़्यादा ग्रेवी नहीं रखनी होती है अब हम इसे सर्व कर लेते हैं आप देखें माशालला बहुती लजीज बनी है बहुती अच्छी खुश्बू आ रही है इसकी अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा कमेंट कीजिएगा और जो आज मेरे चैनल पे नया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अब देखें ये देखें कले जी हमारी अच्छे से गल चुकी है अंदर तक बहुत ही अच्छे से गल चुकी है मिलते हैं अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज अच्छे से अच्छे से गल्ला हाफिज